हेलो फ्रेंड्स मैं मन्जू स्वागत करती हूँ आपका अपना फूट टेस्ट में आज मैं आपके लिए फिर से एक बार भिंडी की रेसिपी लेके आई हूँ वो भी बिल्कुल नए तरीके से रेसिपी शुरू करने से पहले आप सबसे रिवेडन है अगर अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए तो चली शुरू करते हैं आज की रेसिपी भिंडी बनाने के लिए मैंने आधी किलो भिंडी ली है जो कि अच्छे से वाश करके इसे सुखा के मैंने चार हिस्से में कट कर लिया है लंबे में भिंडी चार हिस्से में कट करने से इसमें जो मसाले हैं वो अच्छे से मिल जाएंगे और इसमें मैंने डाला है आधी चमच नमक, एक चोथाई हल्दी पाउडर और देट चमच धनिया पाउडर धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे और डाला है मैंने इसमें एक चमच कश्मिरी लाल मिच पाउडर दो चमच डालेंगे बेशन और इसे हम हातों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे भिंडी के साथ भिंडी के साथ मसालों को अच्छे से मिक्स करने से भिंडी के जो बीज होते हैं वो नीची की तरफ आ जाते हैं जो कि भिंडी से अलग हो जाते हैं इन्हें अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से भिंडियों में लग जाए और मैंने सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और लिया है मैंने दो मीडियम साइज प्यांच जो कि मैंने रफली चॉप किया हुआ है और इन्हें मैंने इस तरीके से अलग कर लिया है इससे भिंडी की सबजी में प्यांच का जो स्वाद है वो बहुत ही अच्छा आता है और अब मैंने कड़ाई में तेल डाला है तीन से चार बड़े चमज यहाँ पर मैंने सरसो का तेल का अस्तमाल किया है और जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तो इसमें मैं डालूँगी mix की हुई भिंडिया अभी मैं आदी भिंडिया डालूँगी और इसे कर्ची से चला लेंगे ताकि जो भिंडिया है वो अच्छे से तेल में हमारे फ्राई हो जाए जब भिंडिया अच्छे से तेल में मिक्स हो जाएंगी तो बाकी के बचे हुई भिंडिया भी हम कड़ाई में डाल देंगे सबी भिंडियों को मैंने कड़ाई में डाल दिया है और इसे कर्ची से चला लेंगे बेशन डालने से भिंडिया हमारी करारी बनती है और खाने में बहुती स्वाधिस्ट होती है और साथ ही बेशन लानने से जो भिंडिया में चिपचिपा पन रहता है वो भी नहीं रहता है भिंडियों को हम मीडियम फ्लेम पे खुले में पका लेंगे 5-7 मिनट के लिए बिंडी को हमें अभी ज़्यादा कुक नहीं करना है स्रिफ 50% तक ही हमें बिंडियों को पकाना है और बीच बीच में हमें बिंडियों को चलाते रहना है ताकि बिंडिया अच्छे से पक सके और बिंडियों को हमेशा मेडियम फ्लेम पे ही पकाएं वो भी खुले में अगर ढखके पकाएंगे तो जो भिंडिया है वो चिप-चिपी हो जाएंगी mix करने के बाद फिर से हम इसे 2-3 मिनिट के लिए खुले में पका लेंगे और इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे जैसे जैसे भिंडिया हमारी पकती रहेंगी वैसे वैसे जो भिंडियो का जो कलर है वो पहले से डार्क हो जाता है और देखिए भिंडि अभी से दिखने में कितनी अच्छी लग रही है और हमारे भिंडिया 50% पक चुकी है और मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी अगर आप प्याज का स्थमाल नहीं करते हैं तो आप भिंडियों को इसी तरीके से आप पका सकते हैं बिना प्याज के भी इस तरीके से भिंडि की सब्जी भहुती स्वादिस्ट लगती है और सभी भिंडियों को मैंने प्लेट में निकाल लिया है और उसी कड़ाई में मैं अब दो चम्मज तेल डालूँगी और तेल गरम होते हैं इसमें डालूँगी एक चम्मज जीरा और कटे हुए प्याज प्याज को भी हम तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भून लेंगे 50% तक जब तक कि इसका कच्चापन दूर ना हो जाए और जो प्याज है उनका जो कलर है हलका सा ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें प्याज को भूनना है यह देखिए प्याज हमारे 50% भून चुके हैं और अब मैं इसमें डालूँगी फ्राई किये हुवे भिंडियां सभी भिंडी को हम कड़ाई में डाल देंगे और इसे प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पे हमें भिंडी को प्याज के साथ अच्छे से पकाना है मीडियम फ्लेम पे जैसे जैसे हम भिंडी और प्याज को पकाएंगे जो प्याज है वो भी अच्छे से पक जाएगा और जो कलर है वो भी चेंज हो जाएगा और इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे अगर आप चटपटा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो प्यांच भूनतेर सामें आप हरी मिर्च का भी इस्तमाल कर सकते हैं भिंडिया हमारी प्यांच के साथ 70% कुक हो चुकी है और अब मैंने यहाँ पे आधी चम्मच और नमक डाला है और आधी चम्मच डाला है मैंने यहाँ गरम मसाला और एक चम्मच डाला है आम चूर पाउडर ध्यान रहे नमक हमने पहले भी डाला है तो नमक ज़रा ध्यान से ही डालिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भिंडियों को हम मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे खुले में जब तक कि भिंडिया हमारे अच्छे से कुक न हो जाए भिंडी हमारी लगभत 90% पक चुकी है और इसे मैं एक बार फिर से चला लूंगी आप इस तरीके स से भिंडी को step by step बनाएंगे तो आपकी जू भिंडी है खाने में बहुती स्वादिश्ट बनेगी और जब भी आप बिंडी की बनाएंगे तो फिर हमेशा इसी तरीके से बिंडी को बनाएंगे और यहां पे बिंडी की सब्जी पक चुकी है और मैंने गैस कर दिया है बंद और बंद करने के बाद बिंडी को निकाल लूँगी मैं एक प्लेट में यह देखिए लग रही न बिंडी की सब्जी बहुत ही टेस्टी देखने में जो की बनी है एकदम क और खाने में सबको बहुत पसंद आने वाली है बिंडी का सीजन है तो क्यों ना आप इस रेसिपी को घर पे ट्राइ करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी है रेसिपी के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और फ्रेंज के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा तब तक के लिए टाटा बाई बाई टेक केर